नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी डिस्कशन है वो है फिज़िकल एक्टिविटीज़ के ऊपर रहेगी, क्योंकि हम सारा दिन बिजियों का नाम पैसा कमाने के चक्कर में रहते हैं, लेकिन अपने फिज़िकली एक्टिविटीज़ के ऊपर कम इंटरेस्ट देते हैं। तो मैं मेरी बहुत सारी आप वीडियो देखेंगे हमारे चैनल के ऊपर, कभी भी आप कोई मेरी वीडियो उठाकर देखेंगे, मैंने कभी ना कभी कोई ना कोई फिज़िकल एक्टिविटीज़ के ऊपर टॉपिक ज़रूर डाला होता है। और मेरी वीडियो के ऊपर एक परमानेंट लोगो लगा हुआ है, करो योग और रहो निरोग। उसका रीज़न है, मैं बार बार हर एक अपने पर्सन को, अपने नियर एंड डियर को, अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को, अपने क्लाइंट्स को, मेरा व्हाट्सएवर, चाहे मेरा कोई एनिमी है, सबको एनिमी है, सबको मैं यही कहता रहता हूँ कि आप अपनी फिज़िकल एक्टिविटीज़ के टुवर्ड्स भी सीरियस रहें। अगर हेल्थ है तो वेल्थ है। अभी वेल्थ देख लीजिए, वेल्थ पैसा होता है, हेल्थ से रिलेटेड है। आप सपोज देखिए, जब भी कभी आप बीमार होते हैं, जब भी आप कभी टेम्परेचर हो गया, जो व्हाट्सएवर, आपको क्या लगता है कि पता नहीं बॉडी के अंदर कुछ है ही नहीं है, ना पैसा अच्छा लगता है, ना कोई पर्सन अच्छा लगता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है पर्सन के अंदर। जब आपकी सेहत ही नहीं है तो आप पैसा भी कैसे कमाएंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपका फिज़िकली फिट होना। हम लाखों रुपए अपनी गाड़ियों की मेंटेनेंस के ऊपर लगाते हैं, घर को साफ़ करते हैं, लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि हम अपनी बॉडी को भी इनर साइड से साफ़ करें, इसके ऊपर भी कुछ स्पेंड करें। मैं तो ये कहता हूँ कि अगर आप पैसा कमाने के लिए आठ आठ दस दस घंटे लगाते हैं, तो मेरी सब एक पर्सन से रिक्वेस्ट है, मतलब अपनी बॉडी के लिए भी मिनिमम एक से दो घंटे तो ज़रूर लगाएं। इसी ने सब कुछ देना है। अगर आप कल बीमार भी हो जाते हैं, अगर कल बीमार हो भी गए, तो दो दिन चार दिन आपके बच्चे सेवा करेंगे, वाइफ सेवा करेगी या पेरेंट्स सेवा करेंगे, और दो महीने तक बीमार रहेंगे। उसके बाद पता क्या कहने स्टार्ट करेंगे, कब जाएगा यार ये, ये तो हेडेक बन गया है, मतलब ऐसा कहना भी स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि जब आप ऐसी बीमारी से सफ़र हो जाएंगे। ये फैक्ट है, मैं सुनने की आप कोशिश करें। आपके कोई दोस्त भी होंगे, आपको मिलने आएंगे, आपके लिए फ्लावर्स ले आएंगे, फ्रूट ले आएंगे, दो दिन आएंगे, चार दिन आएंगे, वो नहीं आएंगे फिर मतलब एक महीने के लिए, फिर कहेंगे जब आप ऐसी प्रॉब्लम से सफ़र हो जाते हैं। और लोग जो ये फिजिकल एक्टिविटीज़ कब स्टार्ट करते हैं, कोई मुझे एक आंसर दे दे बंदा, आज की डेट में जो फिजिकल एक्टिविटीज़ कब स्टार्ट करते हैं, नब्बे परसेंट लोग तब स्टार्ट करते हैं जब वो किसी ना किसी बीमारी से सफ़र हो जाते हैं। और दस परसेंट लोग ही ऐसे हैं जो बिल्कुल फिट हैं, वो चाहते हैं कि हम फिट रहें ताकि हम एनर्जेटिकली काम करें। और नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे हैं कि जब बीमारियां लग जाती हैं, किसी को डायबिटीज होगी, किसी को कोई आ, शुगर हो गया, आ, किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, वो कहता है कि अभी मैं अभी योगा स्टार्ट कर लूँ या मैं अपनी सैर सपाटा स्टार्ट कर लूँ। तो आज की सिचुएशन इतनी पैनिक है, कोविड के कारण हर एक पर्सन, चाहे वो रिक्शे चलाने वाला है, चाहे वो बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है, चाहे वो मेडिकल काम करने वाला, हर एक टेंशन में ही है कि यार अभी होगा क्या, मेरी अभी जॉब चले जाएगी, बेचारा कोई दस हज़ार में लगा, मेरी सैलरी हाफ हो जाएगी, मैं अपनी इंस्टॉलमेंट कैसे दूंगा, जिसका बिजनेस चल रहा है वो कहेगा मैं अपना रेंट कैसे दूंगा, मेरी इतनी लाइबिलिटी है पीछे, मेरी इतनी किस्तें जा रही हैं वो कैसी चलेंगी, लोगों ने लाखों करोड़ों रुपए की लिमिटें उठाई हुई है, वो कहते हैं कि हम क्या करेंगे। तो ये जितनी भी प्रॉब्लम्स है उसको एक ही चीज़ ठीक कर सकती है, आपकी फिजिकली एक्टिविटीज़। तो सबसे इम्पोर्टेंट है, मैंने इन सब चीज़ों की फिजिकली एक्टिविटीज़ का कंक्लूजन लगाया, वो है योगा। आप योगा में कोई भी कोई ना कोई एक्टिविटी स्टार्ट करें तो आप देखिए कि उसका जो रिज़ल्ट है कैसा आपकी बॉडी के ऊपर पड़ेगा। अभी एक चीज़ मैं और बता दूं, पेशेंस बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अभी कोई भी चीज़ का अगर आपने रिज़ल्ट लेना है, अभी कर्म आप कर रहे हो और कर्म करने के बाद अभी कहते हो कि उसका रिज़ल्ट आज ही आ जाए, कैसे आ जाएगा? अगर हम एक क्लास को पास करते हैं, उसको एक साल पढ़ना पड़ता है, उसके बाद हम उसका फाइनल एग्ज़ाम देते हैं, तब जाके हमें रिज़ल्ट मिलता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे ऐसे करके। अभी योगा आज स्टार्ट किया या फिजिकली एक्टिविटीज आज स्टार्ट किया और दूसरे तीसरे दिन कह आपको लगता है कि यार इसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो रिजल्ट विल टेक टाइम। अगर आप कोई भी चीज़ seriously without taking interest towards कि मुझे इसमें फल मिलेगा, तो आपको उसमें हंड्रेड परसेंट फल मिलेगा। उसमें तीन महीने, चार महीने, छः महीने तक कंटिन्यू सेक्रीफाइस करना पड़ता है, then you will get the result. तो अभी योगा के अंदर बहुत कुछ है, Asana है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आसन है, priyanama है, meditation है, एवरीथिंग इज योगा के अंदर आप चीज़ को मिल सकता है। आपको इतनी रिलीफ मिल सकती है अगर आपका सब कुछ छीन गया है, आपको कुछ भी नहीं मिला है, आप मतलब डेप्ट में आ चुके हैं बिजनेस में, आपका सब कुछ लुट गया है, अगर आपके पास योगा है वो आपको पूरी लाइफ में हारने नहीं देगा। आपको ऐसे लगेगा आप ही राजा हैं इस पूरे ब्रह्म के, इस पूरे वर्ल्ड के, अगर आप ये योगा जैसी एक्टिविटीज़ करते हैं। उसके अंदर चाहे आप कोई ना कोई priyanama कर लो, जो लोग चल फिर नहीं सकते, बेड के ऊपर हैं, जहाँ जिनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुके हैं, बार बार दस बार बीस बार बाहर फॉरेन से रिपोर्ट होकर आ चुके हैं, दस दस बीस बीस लाख रुपया बैंकों का देना है, तो उनके लिए मेरी हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, वो इन चीज़ों को इमीडिएटली ज्वाइन करें, एटलीस्ट priyanama ही करें। कपाल भारती हो गया, अनुलोम विलोम हो गया, भस्त्रिका हो गया, कोई ना कोई priyanama करें। अगर करेंगे तो आपका माइंड चेंज होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो ऑक्सीजन है हमारे माइंड को चाहिए होती है, अस्सी परसेंट जो ऑक्सीजन दिमाग के लिए होती है, बाकी बीस परसेंट हमारी बॉडी के लिए होती है।
अगर आपका माइंड चेंज हो गया तो इट मीन्स सब कुछ चेंज हो गया। आपके अंदर बहुत सारी पोलाइटनेस आएगी, आपके अंदर बहुत बड़ी पेशेंस आएगी, आप हर एक प्रॉब्लम को इजीली फेस करना सीख जाएंगे अगर आप ये एक्टिविटीज़ करते हैं। जो आज की डेट में बच्चे कनाडा के लिए सफ़र हो रहे हैं, लाखों रुपए फंसे पड़े हैं, वीज़ा नहीं बार बार आ रहा है, तो उनके लिए भी ये योगा बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज की डेट में हमने अपने आप को इतना फास्ट कर लिया हुआ है कि हमने अपनी लाइफ की एक्सपेक्टेंसी जो है वो कम कर ली हुई है। अभी कहते हैं ना, ये क्या कहते हैं, ये अभी आ, वो आ रहा है, फाइव आ रहा है, क्या आ रहा है जो नेट चलते हैं, इंटरनेट फोर फाइव फाइव जी। अभी देखिए इतना फास्ट करने के लिए पहले टू जी था, थ्री जी था, फोर जी, फाइव जी आ रहा है। ये जितने भी हम एडवांस टेक्नोलॉजी ला रहे हैं ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। इसका इम्पैक्ट क्या है कि आपकी एक्सपेक्टेंसी कटे कम हो जाएगी। तो आप आगे लोग जो थे वो सुबह उठकर सैर सपाटा करते थे, ऑर्गेनिक चीज़ें खाते थे, तो उनकी एज कितनी थी? कोई बंदा अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे साल चलता था, कोई भी सारे रोग राग नहीं थे उनको, ना कभी कोई घुटने दुखते थे, ना कोई शुगर का नाम सुना था, ना बीपी का नाम सुना था। आज की डेट में बच्चा बेचारा बॉर्न अभी होता है कि चश्मे इसको लगेंगे, अभी इसके हार्ट में प्रॉब्लम है, ऐसी चीज़ें, क्योंकि हम सारा दिन ही पैसे के मगर पड़े हुए हैं, अपनी फिजिकली एक्टिविटीज़ में बहुत ही कम इंटरेस्ट देते हैं। तो हर एक पर्सन से, हर एक आ, मेरी क्लाइंट से, जो मेरे क्लाइंट्स हैं, इवन जो मेरे दोस्त हैं, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप अपनी फिजिकली एक्टिविटीज़ के टुवर्ड्स इंटरेस्ट देना स्टार्ट करें, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारी लाइफ के लिए। अगर आपने लाइफ में बहुत बढ़िया सिस्टम से जीना है, जहाँ अपनी लाइफ में अच्छा पैसा कमाना है, जब तक आप फिजिकली एक्टिविटीज़ नहीं करेंगे तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आपसे सब कुछ छीन जाएगा, लेकिन आपका जो फिजिकली फिटनेस है वो आपका कोई नहीं छीन पाएगा। आपका जो माइंड के अंदर फ्रेशनेस है वो कोई नहीं छीन पाएगा। उसी से ही सब कुछ चलता है। अगर बंदा कहता है कि मैंने भगवान को पाना है, सब लोग यही कहते हैं मैंने पैसे कमाने हैं, क्योंकि ये दिमाग का ही है ना, लोग पैसे के मगर। अगर आपका मन ही सेटिस्फाई हो गया इन फिजिकली एक्टिविटीज़ के लिए तो आपको कहीं भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। भगवान, पैसा सारा ही, everything in your inner side, बस उसको जगाने की ज़रूरत है। वो सिर्फ प्राणायामों से जाग सकती है, जहाँ आपको योगा के आसनों से जाग सकती है। इवन अगर आप यहाँ पे क्या कहते हैं जिम्स में भी जा, जिम जो खुले हैं उनमें भी जाते हैं, वो भी बहुत अच्छा है। और इवन आप अगर कोई सुबह गेम भी खेलते हैं, साइकिलिंग लोग करते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। नेचर के साथ जो लोग जुड़े हुए हैं, सुबह नेचर में जाकर सैर सपाटा करते हैं, वहाँ पर पंछियों की आवाज़ सुबह सुनते हैं, जब सात छः अपने साढ़े चार पाँच बजते आजकल, और मीठी मीठी हवा चलती, पंछी ची ची करते हैं। अगर आप उनकी आवाज़ उनकी वॉइस भी सुनेंगे ना, उससे भी आपके माइंड के अंदर एक्टिवनेस और आपका माइंड एक्टिव होगा। बहुत सारे ऐसे वे हैं जिसके थ्रू आप फिट हो सकते हैं, बट आपको उसके लिए इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। हम लाखों रुपए का ये लेते हैं इंश्योरेंस, लाखों रुपए का इंश्योरेंस का, हाँ जी मैंने पचास लाख का इंश्योरेंस लेना है कि मैं बीमार ना हो जाऊं, अपने अपने बच्चों का, अपनी फैमिली का। अगर आप इतने पैसे खर्चते हो तो आपको फ्री में ये चीज़ मिलती है कि आप सुबह उठकर सैर सपाटा में जाएं, कोई योगा करें, कोई प्राणायाम करें, फ्री में चीज़ें मिलती हैं। ऑर्गेनिक चीज़ें खाने की कोशिश करें। ये क्या होते हैं, फोक्स नेट हुए, ये जिसको खाएं आप सुबह उठ के तो बहुत ही बढ़िया है। अलग अलग चीज़ें हैं। तो सबसे मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप योगा या प्राणायाम ज़रूर स्टार्ट करें। अगर आप आसन करते हैं, आसन के बाद प्राणायाम करते हैं, प्राणायाम के बाद आप ऑटोमेटिकली ही meditation में चले जाएंगे। और जो बंदा meditation में चला गया उसको तो यही लगता है कि बस अभी सब कुछ यहीं पर है, अभी कुछ नहीं चाहिए। तो अगर आप किसी भी टाइप की प्रॉब्लम से सफ़र है, कुछ भी कर रहे हैं, तो योगा को अपनाएं। मेरी बार बार सब लोगों से यही रिक्वेस्ट है। तो मेरा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको अपने और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो मेरे चैनल के ऊपर बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के ऊपर वीडियोस, अगर उनको भी देखना चाहते हो मेरे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। Thank you.